Pradhanmantri Awas Yojana ग्रामीण के अंतर्गत एक बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है। जिन सभी लाभार्थियों को अभी तक पैसा नहीं मिला है, जिन सभी लाभार्थियों का पैसा पेंडिंग में है, उन सभी लाभार्थियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी। उन सभी लाभार्थियों का FTO जारी हो चुका है और उन सभी लाभार्थियों को 25 फरवरी 2023 को पैसा दिया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं उन सभी लाभार्थियों का यहाँ पर लिस्ट निकल कर आ चुका है। यहाँ पर आप पूरा डिटेल्स में चेक कर सकते हैं कि इन सभी लाभार्थियों को कब पैसा दिया जाएगा, इन सभी लाभार्थियों का FTO जारी हुआ है कि नहीं, यहाँ पर पूरा डिटेल्स चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इन सभी लाभार्थियों को 25 फरवरी 2023 को पैसा दिया जाएगा। अगर दोस्तों आपको पूरा डिटेल्स में चेक करना है तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर। तो दोस्तों आपको रजिस्ट्रेशन नंबर को कॉपी कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर हम कॉपी कर लेते हैं और इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा, यहाँ पर दोस्तों आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें।
तो
दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर 3 लाइन का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टेक होल्डर। तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा IAY PMAYG beneficiary, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों यहाँ पर आप क्लिक करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों उस रजिस्ट्रेशन नंबर को आपको पेस्ट कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर हम पेस्ट कर देते हैं और इसके बाद दोस्तों आपको सबमिट वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप सबमिट वाला ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं Beneficiary का पूरा डिटेल्स आ चुका है। तो दोस्तों इस लाभार्थी का यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका पूरा डिटेल्स आ चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका अकाउंट वेरीफाइड है और दोस्तों इसको 25 फरवरी 2023 को पैसा दिया जाएगा। इसका FTO जारी हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका ऑर्डर शीट यहाँ पर 21/9/2022 को इसका हुआ था और अभी तक इसका पैसा पेंडिंग में है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका अभी तक पैसा नहीं मिला है। तो दोस्तों इस लाभार्थियों को दोस्तों 25 फरवरी 2023 को पैसा दिया जाएगा। इसका दोस्तों आप FTO number को ट्रैक कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं FTO number. तो दोस्तों इस FTO number को आप कॉपी कर ले और कॉपी करने के बाद दोस्तों इसको आपको ट्रैक करना होगा। तो दोस्तों ट्रैक करने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं 3 लाइन का ऑप्शन, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आवास शॉप का ऑप्शन, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं FTO tracking, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों यहाँ पर आप क्लिक करते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं FTO number का ऑप्शन आ चुका है। यहाँ पर दोस्तों आपको FTO number को पेस्ट कर देना है और पेस्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं एक कैप्चर कोड, इस कैप्चर कोड को आपको इस बॉक्स पर सही सही फिलअप करना होगा और नीचे सबमिट वाला ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर हम कैप्चर कोड को सही सही फिलअप कर लेते हैं और सबमिट वाला ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं। जैसे दोस्तों सबमिट वाला ऑप्शन पर क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं उसका FTO number आ चुका है और यहाँ पर दोस्तों उस लाभार्थियों का पेमेंट कब दिया जाएगा पूरा डिटेल्स चेक कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको FTO number पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप FTO number पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी Beneficiary का नाम आ जाएगा। यहाँ पर सभी लाभार्थियों का यहाँ पर नाम आ जाएगा, किन किन लाभार्थियों का पैसा Panding में है यहाँ पर आप देख सकते हैं और इन सभी लाभार्थियों को 25 फरवरी 2023 को पैसा दिया जाएगा।
तो दोस्तों
तो यहाँ पर आप आके पूरा डिटेल्स में चेक कर सकते हैं। यहाँ पर सभी Beneficiary का नाम आ चुका है, इंस्टॉलमेंट का पैसा बाकी है।
सेकेंड है।
तो दोस्तों यहाँ पर आप पूरा डिटेल्स में चेक कर सकते हैं।
तो दोस्तों
तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो देखने के बाद आपको कंप्लीट पता चल गया है कि आपको कैसे चेक करना है। तो दोस्तों आशा करता हूं कि ये वीडियो आप सभी लोगों को अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों अगर आपको कुछ भी जानकारी चाहिए या दोस्तों आपको कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो दोस्तों नीचे कमेंट बॉक्स पर कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत।